मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आप भी अपने हैंड का एनालिसिस करवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नजर आ रही है। कुछ इस तरह का फॉर्मेट इनकी हथेली का जो यहाँ पर इंडिकेट करता है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और फिंगर्स का जो साइज है यहाँ पर मीडियम नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा लंबाई में इनकी फिंगर्स नजर नहीं आ रही। और इस तरह की मीडियम साइज फिंगर्स जो होती हैं व्यक्ति को थोड़ी सी जल्दबाज पर्सनैलिटी देती हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो गुरु फिंगर है उसकी लेंथ यहाँ पर ज्यादा है। अगर हम कंपेयर करते हैं इनकी सूर्य फिंगर के साथ, बृहस्पति फिंगर की लंबाई का ज्यादा होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहने वाली हैं। और अगर इनकी शनि फिंगर को देखा जाए तो शनि फिंगर यहाँ पर बिल्कुल स्ट्रेट है, काफी थिक शनि फिंगर नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा हार्ड वर्किंग होते हैं, काफी मेहनत करने वाले होते हैं और अपनी इसी मेहनत के बलबूते पर लाइफ में काफी अच्छी तरक्की भी पा लेते हैं। आगे आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर को, सूर्य फिंगर यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट है और थोड़ी सी टिल्टेड है यहाँ पर शनि फिंगर की तरफ, जिसकी वजह से यहाँ पर जो क्रिएटिविटी है वो मीडियम लेवल की रहेगी और सोशल सर्कल भी ऐसे व्यक्ति का बहुत ज्यादा नहीं रहता जिनकी सूर्य फिंगर शॉर्ट हो। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक गैप नजर आ रहा है इनकी सूर्य फिंगर और मरकरी फिंगर के बीच में, काफी क्लियर गैप है यहाँ पर इस तरह का। यह जो गैप रहता है यह इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट नेचर के होते हैं, अपने सभी डिसीजंस को खुद से लेने वाले, और इवन थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव भी ऐसे व्यक्ति का रहता है जिनकी इन दोनों फिंगर्स के बीच में फेयर गैप नजर आ रहा हो। और अगर हम मरकरी फिंगर को देखें तो बहुत ज्यादा लंबाई में नहीं है मरकरी फिंगर। मरकरी फिंगर की जो लेंथ है वो यहाँ पर एवरेज नजर आ रही है। सूर्य फिंगर का जो फर्स्ट फैलेंज है उसे थोड़ी नीचे ही रहती हुई, लेकिन एक straight Mercury finger communication skills अच्छे देती है। लेकिन ऐसे व्यक्ति की जो नेचर है थोड़ी सी शाय रह सकती है क्योंकि फिंगर यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट होती हुई नजर आ रही है। और यहाँ पर बिजनेस एक्यूमेन इनका स्ट्रांग रहेगा क्योंकि मरकरी फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है और काफी अच्छी मरकरी लाइन भी इनकी हथेली में नजर आ रही है।
आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं इनके सभी फैलेंजेस के ऊपर। इस तरह की जो सीधी खड़ी रेखाएं हैं, जितनी ज्यादा फिंगर्स के ऊपर मौजूद हों उतना ज्यादा अच्छा माना जाता है, क्योंकि ये रेखाएं व्यक्ति की पर्सनैलिटी को इंडिकेट करती हैं। ऐसी रेखाएं होने से व्यक्ति काफी सोबर पर्सनैलिटी का होता है, काफी मिलनसार नेचर रहती है ऐसे व्यक्ति की, और एक बहुत अच्छी तहजीब और बात करने का सलीका होता है ऐसे व्यक्ति के भीतर जिनके हाथ पर ऐसी खड़ी रेखाएं मौजूद हों। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इनकी मरकरी फिंगर है, जैसे यह जो फिंगर है थोड़ी सी लो सेट है क्योंकि बाकी की फिंगर सारी हाई सेट हो रही हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं गुरु फिंगर, गुरु माउंट, शनि माउंट और सूर्य माउंट, इन तीनों माउंट्स को बहुत अच्छी स्पेस मिल पा रही है। और यहाँ पर मरकरी माउंट को जो स्पेस मिल पा रही है वो थोड़ी सी बाकी माउंट्स के कंपैरेटिवली कम नजर आ रही है। लेकिन मरकरी माउंट लो सेट जरूर है लेकिन वीक नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बहुत स्ट्रांग मरकरी लाइन मौजूद है। यह जो एक रेखा आप देखते हैं यहाँ से चलती हुई कुछ इस तरह की एक लाइन मरकरी माउंट की तरफ बढ़ रही है। एक लंबी रेखा का मरकरी माउंट की तरफ बढ़ना बहुत बेनिफिक माना जाता है। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमन बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है। और आप देख सकते हैं खड़ी रेखाएं मौजूद हैं इनके इस माउंट के ऊपर। जितनी ज्यादा खड़ी रेखाएं इस माउंट के ऊपर हों उतनी ज्यादा अच्छी पर्सनैलिटी व्यक्ति की रहती है। यह जो लाइनें हैं आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की स्टैंडिंग लाइंस इनके इस माउंट के ऊपर नजर आ रही हैं। और उसके अलावा यह एक लंबी रेखा जो यहाँ पर इस माउंट को और भी स्ट्रेंथ दे रही है। बेशक यह माउंट थोड़ा सा लो सेट है, थोड़ी सी शाई नेचर को हम यहाँ पर इग्नोर नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर इस तरह की खड़ी रेखाएं इन्हें काफी शार्प माइंडेड बनाएंगी और ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज रहती हैं जिनके मरकरी माउंट के ऊपर ऐसी खड़ी रेखाएं मौजूद हों। अगर यह छह से सात रेखाएं हों तो व्यक्ति सोशल वर्कर भी बन सकता है और इवन दूसरों की हेल्प करने वाली नेचर व्यक्ति के भीतर बनी रहती है। उसके अलावा आप देख सकते हैं मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन यहाँ पर बहुत अच्छी हो रही है इनके हाथ में, जो यहाँ पर इनकी भाग्य रेखा से और माइंड लाइन और मरकरी लाइन तीनों रेखाओं से मिलकर एक मनी ट्रायंगल क्रिएट हो रहा है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यहां से ऊपर की तरफ जाने वाली ये जो रेखा है इसको कहा जाता है भाग्य रेखा, और यह जो लाइन है इस साइड से चलती हुई इसको कहा जाता है माइंड लाइन, और यह जो लाइन है इसको कहा जाता है मरकरी लाइन। इन तीनों लाइनों से मिलकर एक त्रिकोण की फॉर्मेशन बिल्कुल हथेली के सेंटर में जब बनती है इसको मनी ट्रायंगल का नाम दिया जाता है। और ऐसा ट्रायंगल अगर किसी के हाथ पे कंप्लीट बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होते हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर लाइफ में प्रोग्रेस करते हैं और बहुत सारा धन अपनी लाइफ में इकट्ठा कर लेते हैं। तो इस तरह के चिन्ह यहाँ पर इनके हाथ में नजर आ रहे हैं, बहुत ही लकी साइन है ये। आगे देखते हैं इनके सूर्य माउंट को।
सूर्य माउंट को अगर देखा जाए, यहाँ पर काफी अच्छी स्पेस सूर्य माउंट को मिल पा रही है, लेकिन बहुत लंबी सूर्य रेखा का अभाव है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो रेखाएं हैं, खड़ी रेखाएं इस माउंट के ऊपर नजर आ रही हैं। इस माउंट के ऊपर ज्यादा रेखाएं होना अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि यहाँ पर फोकस की कमी आ जाती है। अगर एक सीधी रेखा सूर्य माउंट के ऊपर मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति इसी एक फील्ड के ऊपर फोकस कर सकते हैं, लेकिन जब एक से ज्यादा रेखाएं सूर्य माउंट के ऊपर, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी सारी खड़ी रेखाएं हैं, ऐसी रेखाएं ज्यादा सारी मौजूद हों हाथ के ऊपर तो ऐसे व्यक्ति के भीतर मल्टीटास्किंग कैपेबिलिटीज होती हैं, यानी एक से ज्यादा काम एक समय पर इकट्ठे करने की काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर आ जाती है। लेकिन करियर के चुनाव में दिक्कतें आती हैं जब ऐसी रेखाएं सूर्य माउंट के ऊपर हों, ऐसा व्यक्ति फोकस नहीं कर पाता कि कौन सा एक फील्ड चूज करना है जिसको जिसमें आगे बढ़ना है। तो ये ऐसी दिक्कतें इनिशियली इन्हें लाइफ में आ सकती हैं, लेकिन जैसे जैसे मैच्योरिटी लेवल इनका बढ़ेगा तब यह एक काम के ऊपर फोकस कर पाएंगे। लेकिन शुरू में यहाँ पर फोकस की दिक्कतें व्यक्ति को जरूर आती हैं जब ऐसी काफी सारी रेखाएं सूर्य माउंट के ऊपर मौजूद हों। आगे आप देख सकते हैं इनका जो शनि माउंट है, शनि माउंट थोड़ा सा दबता हुआ नजर आ रहा है मुझे। शनि माउंट का दबना व्यक्ति से हार्डवर्क करवाता है। इस तरह का माउंट होना अंदर की तरफ दबा हुआ तो ऐसे व्यक्ति को लाइफ में काफी संघर्ष करना पड़ता है, काफी मेहनत ऐसे व्यक्ति को लाइफ में करनी पड़ती है, तब जाकर ऐसा व्यक्ति प्रोग्रेस पाता है। और आप शनि रेखा को अगर देखें तो काफी अच्छी शनि रेखा है, लेकिन उस रेखा को भी क्रॉस करने वाली काफी सारी रेखाएं यहाँ पर मौजूद हैं। यह जो रेखा मैं ड्रॉ कर रहा हूं यह ऊपर तक पहुंचती हुई, इस रेखा को भाग्य रेखा कहा जाता है और इसको क्रॉस करने वाली स्ट्रेस लाइंस हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह जो बारीक लाइनें मंगल के एरिया से निकलकर आगे बढ़ रही हैं, कुछ रेखाएं भाग्य रेखा को क्रॉस कर रही हैं और कुछ रेखाएं यहाँ पर इनकी लाइफ लाइन को क्रॉस कर रही हैं। इस तरह की रेखाएं इनके हाथ में काफी ज्यादा हैं। स्ट्रेस लाइंस यह कहलाती हैं जो मैंने अभी रेड कलर में ड्रॉ की हैं। इनकी वजह से व्यक्ति को लाइफ में स्ट्रेस का भी सामना करना पड़ता है और दिक्कतें आती हैं, ऑब्स्टेकल्स लाइफ में आते हैं। तो यह कुछ दिक्कत रह सकती है। लेकिन शनि माउंट के ऊपर खड़ी लाइंस, यह जो रेखाएं हैं, यह मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम को भी इंडिकेट करती हैं। ऐसे व्यक्ति की ओल्ड एज में चलकर एक से ज्यादा सोर्सेज ऑफ इनकम रहते हैं और ऐसा व्यक्ति काफी धन कमा लेता है और ओल्ड एज में चलकर काफी अच्छी लाइफ को एंजॉय भी कर पाता है। आगे चेक करते हैं इनके गुरु माउंट को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो गुरु माउंट है हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन गुरु माउंट के ऊपर प्रोग्रेस लाइन मौजूद है। यह प्रोग्रेस लाइन काफी अच्छी मानी जाती है। इस तरह की प्रोग्रेस लाइंस अगर मौजूद हों बृहस्पति माउंट के ऊपर तो ऐसा व्यक्ति लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस पाता है। तो प्रोग्रेस की किसी तरह की कमी यहाँ पर नजर नहीं आ रही, लेकिन लाइफ में थोड़ा संघर्ष रहने वाला है क्योंकि काफी सारी लाइंस लगभग यहाँ पर 40 की एज तक मुझे इनकी हथेली में नजर आ रही है। 40 प्लस की एज के बाद यहाँ पर जो प्रॉब्लम्स हैं इनकी कम होंगी, लेकिन उससे पहले इन्हें काफी सारे स्ट्रेसेस से गुजरना पड़ सकता है।
और आप देख सकते हैं लूप ऑफ सीरियसनेस भी इनके हाथ पे बन रहा है, इसकी वजह से थोड़ी सी नेचर जो है इनकी गंभीर रह सकती है। आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर क्लोजअप में, यह जो रेखा, यह जो लूप बन रहा है, इस तरह से बारीक फिंगरप्रिंट वाली लाइन से बनने वाला जो लूप रहता है, इसको कहा जाता है लूप ऑफ सीरियसनेस। और यह जिनके भी हाथ पे बनता है, ऐसे व्यक्ति थोड़े से गंभीर स्वभाव के होते हैं और प्रोग्रेस के लिए तो यह लूप अच्छा माना जाता है, लेकिन मैरिड लाइफ के लिए, फैमिली लाइफ में थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं, क्योंकि ऐसा व्यक्ति थोड़े से गंभीर नेचर का होता है और फैमिली की तरफ थोड़ा सा ध्यान कम देता है। चलिए आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट को। हार्ट की लाइन यहाँ पर बिल्कुल स्ट्रेट चल रही है और एक ब्रांच हार्ट की लाइन से निकलकर यहाँ पहुंच रही है मंगल एरिया इनर मार्स की तरफ। कुछ इस तरह की हार्ट की लाइन यहाँ पर एक विष्णु सिंबल क्रिएट करती हुई, इस तरह का जो चिन्ह है काफी भाग्यशाली माना जाता है। ऐसे व्यक्ति लाइफ में खूब प्रोग्रेस करते हैं जिनकी हार्ट की लाइन के अंत में विष्णु चिन्ह बनता हो। लेकिन अगर ऐसे व्यक्ति गलत रास्ते पर चल पड़े और अनफेयर मीन्स का यूज करें पैसा कमाने के लिए, तो लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं और प्रोग्रेस जो है रुक भी सकती है। आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी हार्ट की लाइन से ये जो ब्रांच नीचे की तरफ चल रही है, यह व्यक्ति की अग्रेसिव नेचर को शो करती है। ऐसा व्यक्ति काफी अग्रेसिव लाइफ में रह सकता है। ओवरऑल कोई मेजर इशू मुझे यहाँ पर इनकी हार्ट की लाइन से नजर नहीं आ रहा। कुछ हल्की इस तरह की डाउनवर्ड चलने वाली रेखाएं यहाँ पर थोड़ी सी हेल्थ प्रॉब्लम्स इनको हार्ट से रिलेटेड दे सकती हैं, लेकिन कोई मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर नजर नहीं आ रही। आगे देख सकते हैं आप इनकी लाइन ऑफ माइंड को। माइंड की लाइन यहाँ पर काफी स्ट्रेट है, बिल्कुल सीधी माइंड की लाइन एक शार्प माइंड को दर्शाती है। ऐसे व्यक्ति काफी तेज दिमाग के होते हैं जिनकी माइंड की लाइन अच्छी लंबाई में हो और इवन अच्छा मनी ट्रायंगल भी यह रेखा क्रिएट कर रही है, जो इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर लाइफ में काफी अच्छा धन भी एकत्रित कर लेते हैं। आगे चलते हैं और देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन की जो लंबाई है यहाँ पर काफी अच्छी है, 80 प्लस की एज रहने के चांसेस हैं। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यहाँ से इनकी लाइफ की लाइन यहाँ तक और अंत में आकर कुछ इस तरह का एक चिन्ह भी क्रिएट करती हुई, इस तरह का चिन्ह जिनके हाथ पे बनता है ऐसे व्यक्ति फॉरेन ट्रैवल्स करते हैं, विदेश में लॉन्ग स्टे कर सकते हैं और इवन ऐसे व्यक्ति को अचानक धन लाभ होने के चांसेस भी काफी ज्यादा रहते हैं जिनके हाथ पर ऐसा चिन्ह हो। और अगर इनकी लाइफ लाइन को देखा जाए तो यहाँ पर आकर लाइफ लाइन थोड़ी सी वीक हो रही है, जो लगभग 70 की एज रहेगी, तो इस एज में कुछ हेल्थ इश्यूज आने के चांसेस यहाँ पर रहेंगे। शुक्र माउंट को देखा जाए तो शुक्र माउंट के ऊपर काफी सारी ऐसी रेखाएं जो बारीक लाइनें हैं यह थोड़ा सा वीक कर रही हैं इस माउंट को, जिस वजह से फैमिली लाइफ में थोड़ी डिस्टर्बेंस रहने के चांसेस रहेंगे। फैमिली की तरफ से व्यक्ति को वरीज रह सकती हैं। चंद्र माउंट को अगर देखा जाए तो चंद्र माउंट यहाँ पर काफी स्ट्रांग है, लेकिन यहाँ पर आड़ी रेखा का होना इस तरह की यह थोड़ी सी एंग्जाइटी व्यक्ति को देती है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।